Good morning children, how are you? All are fine. I hope you all are fine. Did you remember what we learned last class? हमने last class में क्या पढ़ा था? Neighborhood, हमारे असपास कौन-कौन सी जगा है, उसके बारे में हमने याद करा था ना? Yes, all of you learned? Very good. Park, school, bus stand, police station, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हमने याद करें थी, हमारे आपके पास में क्या-क्या चीज़ें हैं, उसब के बारे में हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था. Okay children, today we are going to learn about our 8th chapter, market. आज हम क्या पढ़ेंगे? मार्केट के बारे में. Okay, market means क्या होता है? Yes, आप मार्केट जाते हो? Yes, मम्मी, पापा, दादा, दादी सब के साथ जाते हो ना? आपको मार्केट जाना अच्छा लगता है, हमें कुछ पीचीज खरेदना होता है, तो हम कहां पर जाते हैं? मार्केट में. और वहां से हम क्या करते हैं, बेटा? सामान लेकर आते हैं ना? येस अलग-अलग शौप होते हैं वहाँ पर मार्केट में अलग-अलग दुकान होती है आज आपको क्या पढ़ना है मार्केट के बारे में पढ़ना है आपको देखना है कि मार्केट में कौन-कौन सी शौप हैं कि आपके आसपास में, आपके घर के पास में भी दुकानी होती है, कौन-कौन सी दुकानी होती है, येस, आपको टोफी लेने के लिए, टॉइस लेने के लिए, आईस क्रीम लेने के लिए आप जाते हो ना मानके, येस, कभी न कभी घर वाले के साथ हम मानके जाते हैं, और हम इने कि टोस्ता वह रोगता जेया चांदी की दुकान होते हैं जोड़ी दुकान होते हैं जिसे कि पूटी ये सब जीज़े हम सोने चान्दी के दुकान से लेकर आते हैं, येस, स्वीट शॉप, मिठाई की दुकान, हमें मिठाई की धुकान पर जाते हैं, और खरिद कर लाते हैं ना, येस, मिल्क डैरी, दूद की डैरी भी घुँती है, वहां पर हमें दूर लेना होता है, दही लेना होता है, तो हम कहां पर जाते हैं, मिलक डेरी में, ऐसे आपके पिच्छल में अलग-अलग शॉप के बारे में दिया हुआ है, आज आपको क्या पढ़ना है? मारके, सुपर मारकेट Geniper क्या होता है? बड़ी दुकान जहाँ पर हमें घरे लुप्यों की सारी सामाने मिल जाती है उससे हम क्या बोलते हैं सूपर मार्केट, क्लोथ शोप, कपड़े की दुकान भी होती है मार्केट में हमें कपड़े खरीदना होता है तो हम कपड़े की दुकान पर जाते हैं अलग-अलग सामानों के लिए अलग-अलग तुकानी लगी होई होती है वहां से जाकर हम क्या करते हैं खरीद कर लाते हैं वेजिटेबल सेलर सबजी बेशने वाले के ठेले भी होते हैं जा से हम सब्जी लेकर आते हैं और मार्केट में भी सब्जी पेश्टे वाले बैठीवे होते हैं येस हमारे घर के पास में भी सब्जी लेकर आते हैं येस आपने देखा होगा कॉबलर जुटे चपल से लवाने के लिए हम किसके पास आते हैं कॉबलर जुटे चपल हमारे सा करके देते हैं ये अब और अच्छे से आप लोगों को पिच्छर में देखना हैं कौन कौन सी शॉप के बारे में अच्छा पढ़ेंगी मार्केट मीज बजार बजार में जो शॉप होते हैं अलग अलग डिफरेंट शॉप All of you can see the picture. Bookshop. Bookshop means क्या होता है बिटा? बुक की दुकान जहां पर हमें बहुत सारी books, pencils, erasers, shopners, colors, pencils ऐसे हम बहुत सारी चीजे कहां से लेकर आते हैं? Bookshop में जाकर लेकर आते हैं, yes, book की दुकान, इसकी spelling भी आपको लेर्ण करना है, आपको पिच्छर आएंगे तो आपको लिखने के लेकर आना है, yes, इसके साथ साथ बोलना भी है, okay, B, O, K, bookshop की spelling, S, H, O, P, bookshop, bookshop means, किताब की दुकान, book, बैट, सब मिलते हैं वहाँ पर, okay, आपने देखा है, yes, क्या बोलते हैं पेटा इसको, bookshop, okay, next one, dwelling shop, सोने चांदी यहाँ पर, हम सोने चांदी के कहां से लेकर आते हैं, dwelling shop से लाते हैं, yes, chain, अंगोठी, कड़े, पाया, यह सारी चीजियों आपर, हमें कहां से लेती है, dwelling shop में जाकर लेना होता है, yes, आप लोगों को, अलग अलग shop के बारे में पढ़ना है, मार्के, मार्केट में अलग अलग दुकान ही लगी होती है, हमें क्या चाहिए होता है, हम उच शोप में जाकर लेकर आते हैं, Jewelry shop means, yes, सोने चाहिदी की दुकान, okay, spelling में इसके साथ बोलों, आप लो, J, E, W, E, W, L, E, R, Y, Jewelry shop, S, H, O, P, Jewelry shop, okay, J, Jewelry shop में क्या लेकर आते हैं, बिटा, yes, सोने चाहिदी की दुकान को क्या बोलते हैं, Jewelry shop, okay, next one, sweet shop, मिठाई की दुकान होती है, वहाँ पर अलग अलग मिठाईयां रखी हुई होती है, हमें कौन सी मिठाई पसंद आती है, तो हम वहाँ जाकर उन दुकान वाले को बोलते हैं, तो हमें मिठाई निकाल कर देते हैं, yes, आपके घर के पास में भी आपको देखना है, कौन कौन स sweet shop means क्या होता है मिठाई की दुकान यहाँ पर क्या मिलता है मिठाईया मिलती है और नमकीन वगेरा सब चीजें अलग-अलग हमें जो मिठाई भी चाहिए होती है हम महाँ सर लेकर आते हैं येस इसकी spelling भी बोलना है आपको s-w-e-t sweet shop s-h-o-p sweet shop ओके मिठाई की दुकान नेक्स्ट वान मिल्क डेरी यहाँ पर हम क्या करते हैं बिटा येस धूत, दही पनी दूस्थे बना हुआ चीजे यहाँ से लेकर आते हैं मिल्क डेरी से है ना मिल्क डेरी आपके घर के पास भी भी होगा मिल्क डेरी जहाँ पर दूस्थ मिलता है येस इसे हम क्या पहुते हैं मिल्क डेरी स्पैलिक भी बोलना है आपको इसके साथ मिल्क डेरी मिल्क डेरी मिल्क डेरी मिल्क डेरी जहां पर दूस्थ मिलता है दूस्थ दखी पाली ये सारे चीज़ें हम कहां से लेकर आते हैं मिल्क डेरी से नेक्स्ट वान सुपर मार्केट सुपर मार्केट इन गया होता है बटा बड़ी दुकान होती है जहां पर हमारे गरे लूप योग के सारे सामान मिलते हैं हमें जो चाहिए होता है, हम बड़ी दुकान में भी जाकर लेकर आते हैं इसे क्या बोलते हैं, सुपर्मार्के, S, U, P, E, R सुपर्मार्के, M, A, R, K, E, T सुपर्मार्के मेंस क्या होता है, बड़ी दुकान जहां पर सारे सामान मिलते हैं उसे हम क्या बोलते हैं बेटा सुपर मार्केट नेक्स्ट वान क्लॉट शोप क्लॉट शोप भी होती है दुकान कपड़े की अलग-अलग दुकानी होती है ना मार्केट पर बहुत सारे दुकानी होती है येस cloth shop means कपड़े की दुकान जहां पर कपड़े अगरा मिलते हैं उसे हम क्या बहुते हैं बेटा cloth shop cloth shop के spelling भी बोड़ों इसके साथ C-L-O-T-H cloth shop S-H-O-P cloth shop कपड़े की दुकान जहां से हम क्या करते हैं कपड़े ये कराते हैं vegetable seller vegetable seller means yes सबजी की देले में सबजीआ बेशते हैं हमारे घड़ के पास में भी आता है सबजी वाला और market में भी सबजीया हमें देले में रख़ी ही मिलती है और बहुत सारे लोग Taste के अन्दर भी सबजीया बेशते हैं जैसे हम सब्ची खरीद के लाते हैं, सब्ची भिष्टे हैं न, yes, क्या बोलते हैं बेटा इंगो, vegetable sailor, सब्ची वाले को, हुं क्या बोलते हैं सब्ची भिष्टी मेरे को, vegetable sailor, okay, V-E-G-E-P-A-B-L-E Vegetable Sailor S-E-L-L-E-R Vegetable Sailor means सबजी बेशने वाले के क्या होते हैं? Vegetable Sailor Cobbler Cobbler इने क्या होता है? जहाँ पर हम जूते चपल सिल्वाते हैं, उसे हम लब होते हैं Cobbler ये भी मार्केट में इनकी दुकाने होती है हम जाते हैं ना, हमारी चपल, सैंडी, जूते वगेरा धराब हो जाती है फट जाती है, तो हम सिल्वानी के लिए जाते हैं, ना Yes, Cobbler Cobbler means, जूते सब चपल सिल्वारे मौची को हम क्या बहते हैं, Cobbler ओके, आज हमने क्या पढ़ा बेटा? मार्केट के बारे में, ओके आज हमने क्या पढ़ा? अलग-अलग शॉप होती है, मार्केट में आज हमने कित्ती सारी शॉप के बारे में पढ़ा हैं ना? Yes, Bookshop, Jolly Shop, Sweet Shop, Supermarket, Vegetable Seller, Cobbler ऐसे हमने क्या क्या चीज़े पढ़ी आज? इस सब आप लगों बच्चे से याद करना हैं आज हमने क्या पढ़ा? मार्केट चैप्टर का नाम क्या है बेटा? मार्केट में अलग-अलग डिफ्रेंट डिफ्रेंट शॉप होती है अलग-अलग सब सामानों के लिए अलग-अलग दुकान ही होती है हमें जो चाहिए हम उस दुकान पर जाकर सामान खरिद करना देना? Yes, आप भी जाते हो ना? टॉइस लेने के लिए? अलग-अलग दुकान ही लगी होती है वहां से हम जाकर खरिद कर लाते हैं आज हमने जो याद करा है आप लोगों को च्छी से याद करना है, ओकी?